अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हैं और आपको चाहिए एकदम भरपूर एनर्जी, वो भी वेज चीज़ों के द्वारा, तो इस प्रोटीन वाले चने को यानी अंकुरित चने को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करिए। आपने देखा होगा कि अक्सर घोड़े को भी चना खिलाया जाता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो आज एक अंकुरित चने की एक बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी मैं लेकर आई हूँ। आप इसे ज़रूर शामिल करिएगा अपनी डाइट में और बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसे लगी। सबसे पहले अंकुरित चने ले लेने हैं और उसमें कटी हुई प्याज जो है बारीक काट के रख ली है, वो इसमें डाल देना है। धनिया आप डाल लीजिए, मिर्चा काट के रख लीजिए, आपको जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से। और आप चाहें तो इसमें अदरक के कुछ टुकड़े डाल सकते हैं, ये पूरी तरह आपके फ्लेवर पर डिपेंड करता है। और आप इसमें नींबू का रस भी मिलाइएगा। ये जो चने की रेसिपी तैयार हो रही है, अगर आपके पास मूंग हो, अंकुरित मूंग, तो आप वो भी इसमें मिला लीजिएगा, तो ये रेसिपी टेस्ट में कोई भी फेल नहीं कर सकता है। आप चाहें तो इसमें उबली, जैसे कि हम रात को मूंगफली भिगा सकते हैं या फिर उसे उबाल सकते हैं अलग से, वो भी इसमें मिला सकते हैं। एकदम प्रोटीन का स्नैक बन के तैयार हो जाएगा ये। इतना ज़्यादा प्रोटीन मिलेगा आपको इसे खाने से कि आप यकीन नहीं करेंगे। बल्कि टिफ़िन वगैरह में या फिर जल्दी जल्दी सुबह आपको अगर लेट हो रहा हो तो आप इसे खा कर अपने ऑफिस या किसी भी वर्क पे जाइए, आपको पूरे दिन एनर्जी एकदम फील होगी, बिल्कुल भी कमज़ोरी का एहसास नहीं होगा। तो ये देखिए चना एकदम तैयार हो चुका है, कितने लंबे लंबे इसमें ये अंकुरित निकल चुके हैं आँखें। और इसमें मैंने ये प्याज, मिर्चा, धनिया डाल के मिला लिया है। आप इसमें काला नमक, स्वाद अनुसार नमक और हल्का सा अगर चाट मसाला चाहें तो मिला सकते हैं। और ये एकदम जैसे ठेले पे लोग बेचते हैं या फिर ट्रेन में बिकता है, उस तरह से चना चाट एकदम बनके तैयार हो जाएगा। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और अपनी डाइट में रोज़ सुबह ब्रेकफास्ट के तौर पे इसको इस्तेमाल करिए, खाइए, आपको बिल्कुल भी कमज़ोरी या थकान नहीं महसूस होगी। और सबसे अच्छी बात ये है कि ये अंकुरित चना डायबिटीज़ हो या फिर कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन हो, आपको डाइजेशन में कोई दिक्कत हो, हर तरह की प्रॉब्लम के लिए आपको थोड़ी वीकनेस आती हो, दिन में चक्कर जैसा लगता हो, तो एकदम ये दूर कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे नींबू का रस डाल के अब मैं इसको जल्दी से जो है मिला लेती हूँ और अब ये सर्व करने के लिए तैयार है। तो आप भी इसे बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कितना बेनिफिट मिला और ये रेसिपी कैसी लगी। एकदम चटपटी सी है, आप भी खा सकते हैं और चाहे तो बच्चे बिल्कुल भी खाएंगे इसको, बिल्कुल भी मना नहीं करेंगे अगर आप इस तरीके से बनाकर उन्हें देंगी तो। चलिए मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा।